सलाम नमस्ते सच्छिकाल प्रोग्राम आवाजे इसलाम देखरे साड़े सारे दर्शकांदा स्वागत है जी मेहां कासी फारुकी हर एक बार दी तरह एस वारवी साडेनाल स्टूडी देविच मौझूद ने इकरा चैरी टेवल टरस्ट दे फाउंडर डॉक्र कमाल अली खान जिड़े की इसलाम तरम दे माहिर मने जान देने और एस वेले एनाई एस पटे आला देविच अथलीट डिपार्टमेंट दे मु बहुत स्वागत है जी शुक्रिया जड़ साब पिछली बार असी गल की ती से जकात दे उते थे साड़ी चाज़ा चल रहे सी के जकात कीना कीना नो चैरिटी जड़ी दिटी जा सकती है जी हमने जैसे पिछली बार की थी सबसे पहला पुरान हकीम सुरा तौबा सूरे ये मतलब एक ऐसा शक्स जिसके पास पेड़ भरने को तो है लेकिन उसकी जिंदगी कही रुक गई जिसाल के तौर पे एक शक्स है जो अपने घर में बच्चिया उसकी दो बेटियां है या दो बच्चे हैं तीन बच्चे हैं वह उन्हें खिला तो सकता है वह उन्हें पहन है लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता कि मुकमल तोर पर जैसे एक नौर्मल आदमी जी जीता है नौर्मल आदमी अपने आपको जो जिन्दगी में उसको जरूरते हैं पूरी करता है उस तरह नहीं है तो वो मिस्कीन में आएंगे तो इससे मालूम हुआ कि समाच का वो तफ़ा जो लगभग गरीबी रेखा के बराबर आ चुका होता है वो भी इसका हगदार है उसके लिए भी हमें देना है तो यह दूसरा बड़ा एहम पॉइंट है जिस पे हम नजर अदाज में करते हैं हम सोचते हैं फ़ला शक्स दस हजार रुपए आठ हजार रुपए कमा तो रहा है आज के दोर में इतनी बड़ी रकम क्या हैसित रखती है सिवाए खाना खिला सकता है हमें चाहिए कि हम समाज में ऐसे लोगों को देखें कि क्या उनकी जो बुनियादी जरूरते हैं उनको पूरा कर पा रहे हैं या नहीं तो ये तमाम लोग जो हैं वो मिस्कीन में आते हैं ये दुसरे नमबर पे है पिर तिसरे नमबर आता है वलामिलीन अलैहा ये हुकूमत के लिए है कि जहां पर मुस्लिम हुकूमत हो हकومت کو یہ हق है कि वो जबर दस्ती भी जकात हासिल करेगी उन लोगों से जो जकात देने के हखदार है जिस तरीक जिस तरीक नहां हिंदुस्तान दे विचे टेक्स लिया जाना है जैसे टेक्स लिया जाता है इसलाम ने एक ही टेक्स रखा है उस टेक्स का नाम है जकात वो मुसल्मानों से टेक्स लिया जाएगा तो इनको बंदोबस्ट करने वाले लोग इसको वसूल करने वाले लोग इसका रिकार्ड रखने वाले लोग इसका हिसाब किताब करने वाले लोग इनके लिए जो ज़रूरत है तो उनकी तनकाएं भी इस जकास से दी जाएंगी ये दी जा सकती हैं अगर जरूरत हो तो तो ये तिसरा इसका बहुत बड़ा एहम पॉइंट है इसके बाद अल्लह तबारकों ताला ने इसी में चौथे नंबर में फर्माया बड़ा एहम चीज़ है और मैं आज बड़ी इमानदारी के साथ यहां से यह बात कह रहा हूँ कि मैजौर्टी मुसल्मानों किसके बारे में नहीं पता हूँ दिलों को जो चीज़ फेर दे वो जो दिलों में जगा कर जाए वो जो इसलाम या नबी पाक चीज़ जिने अल्लह ने रहमत काइनात बना के भेजा रहमत तुलूलालमीन बना के भेजा उनकी तमाम उन अच्छाईयों को उनकी तमाम उन खूवियों को उनकी तमाम उस सचाई को जिसके लिए लगा उसके बारे में लोग सोचें उसके बारे में दिल में जगा हो उसके बारे में उनका दिल रुजू हो उसके बारे में उनका जुकाव पैदा हो और इसके मानने वालों से उन्हें महबते हो इसके उसूल इसके नियम इसके कावानी की तरफ मतव्जे हो अ dozen एसे तमाम लोग जिनको ये दे कर मतवजे किया जा सकता है जिनकी मदद करके इस बात पे लाया जा सकता है कि यकीन इसलाम और उसके गावनीन इंसानियत भाईचारगी और बंदगी का कितना बड़ा नमूना है ऐसे तमाम लोगों को भी दिया जा सकता है ये चौथा है पांच माँ फिर फर्माया वफिर रिकाब वो लोग जिनकी गर्दने बंदी हैं आप जानते हैं कि अरब की तारीख में जब नबी पाक इस दुनिया में तश्रीफ लाए उस वक्त गुलामी का महौल था लोग गुलाम थे गुलामी में जीते थे पूरी जिन्दगियां गुजर जाती थी उनके पास गुलामी से छुटने के लिए पैसा नहीं था उस वक्त के लिए खास है लेकिन आज भी गुलाम हैं लोग कितनी लग देते हैं वो अपने आपको गुलाम बना देते हैं वो उस मालिक के पास जिन से चंद रुपे लेते हैं और उने छुटने के लिए उनके पास पैसा नहीं होता ये भी गुलामी है ऐसे तमाम लोग जो किसी गुलामी में जी रहे हैं जिनकी गर्दने फसीवी हैं जो मह विवस्था जिसके खिलाफ सरकार भी आवाद उठाती है अगर वहां उस बाल विवस्था से जो लोग नौकरी चाकरी काम कर रहे हैं अगर छुडाना पड़े और हमें पैसा खरच करना पड़े तो ये जगात का पैसा वहां भी लाया आजा सकता है फिर इसकी जगा च्छटी आजा हो जाए तो वो तरकी करके इस दुनिया में एक अच्छा मुकाम हासल कर सकते हैं उन तमाम लोगों के कर्ज उन तमाम लोगों की उस मुसीबत को छुडाना उन से निकालना उन से पूरी तरह बहालाना ये भी इसका एक मकसद है इसके बाद फी सबीलिल्ला अल्लह की अच्छा में अल्लह की रा का मा안इञा ये है किसी भी तरह का आ की रह पूरी ने की का काम हो आप किसी जगा कुए की जरुरत है कुआ खुदवा दें आपको जरुरत है कि लोग यहां से निकलते है इनको पानी पीना एक प्यास है इसी में हमारे मदारीस जो चलते हैं जिन उन बच्चों की पढ़ाई, उनका रहने का इंतिजाम, किसी प्यासे को पानी का इंतिजाम, किसी जगा अगर जरूरत है कोई एजूकेशन स्कूल खुलने की तो उसका, किसी जगा अगर कोई इंसानियत मर रही है तो उससे जिंदा रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके ये मकरर नहीं फरमाया, फरमाया, फी सबीलिल्लह, अल्लह की रह में, जहां जैसे जैसे जरूरत होती जाए, उसकी रह में जतना चाहें आप खरच करें, कोई आपको नहीं रोक सकता, ये खास पैसा इसी के लिए है, और फिर फरमाया, वबनिस सबील, मुसाफिर, बड़ा आहम है, आज हम मुसल्मानों में, आप भी एक माश्रे में रहते हैं जहां बड़ी तदाद मुसल्मानों की है, आप बताईए कि हमारे मुसल्मानों की वस्तियों में क्या मुसाफिरों के लिए कोई इंतिजाम है, यहां मुसाफिर कहा, यह नहीं कहा, कि मुसाफिर कौन, व मुसाफिर कोई भी हो वो अमीर हो वो गरीब हो वो मुलक का हो मुलक से बाहर का हो वो शहर का हो शहर से बाहर का हो क्योंकि मुसाफिर मुसाफिर होता है उसके पास महताज़गी होती है फरमाया कि अल्लह का जो फीस सबील जो भी मुसाफिर है आज ये पैसा हमें चाहिए कि हम फी सवील जो है मसाफिर वो लोग भी है जो आज रातों को आप देखिए काम के लिए आते हैं और फुटपातों पर पड़े होते उनके पास कंबल तक नहीं होते या पिर मामूली से चीज़े होती हैं जिस सर्दी बचें ये तमाम लोग उसमें आते हैं यहां तक कि अगर कोई मजदूरी करने बहार से आया वो भी मसाफिर है ये आठवा हैड है इस तरहां आठ लग ने गिनवाया एक एक करके आठ चीज़े गिनवाईं कि ये वो जगा है जहां पर आप जगात का इस्तेमाल कर सकते हैं एक एक करके तो ये वो हैड है जो आपने पूछा था कि कहां कहां कर सकते हैं में हैड और इनके अंडर में आने के बाद जो जो चीज़ आती हैं वो हम कर सकते हैं तो ड़साब बहुत सारी जहीं गला ने जिस चीज़ नो लेके काफी जड़ा कंफियूजर रहन दी है खासकर के मुस्लिम माशरे अंदर भी इस चीज़ दी कंफियूजर रहन दी है इसलाम तर हम नो फौलो करन वाली लोग का लिए वीच रहन दी न ते गैर मुस्लिम पाईचार दे विच भी रहन दी हैं कि मदरसे आते महजिद अता की और सीमत क्यों होके रह गी है जकात बड़ा अच्छा आपने सवाल किया इसके दो पहलू है एक पहलू तो बड़ा पॉजिटिव है क्योंके मदारिस में ज्यातर वो बच्चे पढ़ते हैं जो बहुत गरीब होते हैं जिनके पास खाने या पढ़ाई के लिए पैसा नहीं होता वो तमाम बच्चे आते हैं और वो उसके हगदार होते हैं लेकिन आम मुसल्मानों को चूंके वो अपने पुरान हकीम से दूर है अल्ला की उतारी हुई किताब से दूर है इसलिए उन्हें ये नहीं मालूम कि हम कहां कहां हैं और कैसे इसका इस्तेमाल करीं अब होता ये है कि एक चीज़ बता दी जाती है कि इस पे सिर्फ मदारिस का हक है मैं ये नहीं इस बात में इनकार नहीं कर रहा हूं कि वहां कोई गलत हो रहा है नहीं बड़े गरीब बच्चे पढ़ रहे हैं दीने इल्म सीक रहे हैं इल्म दीन का आलिम बन रहे हैं बहुत जरूरी चीज़ है लेकिन जकात का मकसद किसी भूके को खाना खिलाना नहीं है जकात का मकसद ये भी नहीं है कि एक फटेवे कपड़े पहने जा रहा है तो हमने उसे एक कपड़ा दे दिया जकात का मकसद ये भी नहीं है कि हमने एक महिना या च्छे महिने के लिए किसी को राशन दे दिया जकात का मकस्द ये भी नहीं है कि हमने किसी एक महीने के फीज जमा करदी जकात का मकस्द है खरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को गरीबी रेखा के रूपर लाना और आपको बड़ा ताज़िब होगा आप बताईए मुझे कि हमारे इस वतन में, हमारे इस हिंदुस्तान में, जहां इंसानियत बहुत जिन्दा है आज भी, अगर हम दुनिया में देखें, लेकिन गरीबी से रेखा से नीचे रहने वाले कौन से लोग कहलाते हैं, प्यूरिटी, लाइन से नीचे वाले क्या हैं, उनकी इंकम क्या बताई जाती है, तीन हजार, पंद्रह हजार, साल पे पंद्रह हजार से कम, वाला गरीबी रिखाता है, आपको ताज्यू होगा और खुशी भी होगी, इसलाम ने गरीब किसे माना, जिस शख्स के पास साड़े साथ तोले सोना या उसके बराबर की रकम नहो, वो नीचे है, धाई लाक से लगभग दो लाक तीस हजार से लेकर पचास हजार तक से कम शख्स, यानि एक ऐसा शख्स जिस पर पूरे साल में इतने भी रुपए नहीं जमा हुए, कि उसे पूरा साल गुदर गया और उसके एकाउंट में दो सवा दो लाक रुपए भी नहों, वो इसलाम की नजर में गरीब है, वो हकदार है जकाउट का, आज यह हुआ कि हमें ये बता दिया गया, हमें ये सिखाया गया, कि सिर्फ मदारिस का हख है, हंदुस्तान में एक सर्वे हुआ, मैं नहीं कहता है, वो सर्वे सही है ये गलत, لेगीन कुछ लोगों चन्स लोगों ने को कि मदारिस में भीजना कोई गलत नहीं है लेकिन हम जरा सोचें कि वहां गरीब बच्चे पढ़ने आ रहा हैं हम गरीबी को क्यों नहीं मिटा देते हैं हम ऐसे इंतिजाम क्यों नहीं कर से कि हमारे मदारिस में लोग पैसे दे कर पढ़ें जब वो गरीबी नहीं होगा तो फिर खाए नहीं पिने क्यों आएगा, इस पैसे का प्रॉपर इंतिजाम नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि हमारे पास कोई निजाम हमने नहीं बनाया, हमने कोई तहरीक नहीं चलाई, हमारे, मैं बड़ी माज़रत के साथ ये बात कर रहा हूँ, कि उल्माए दीन ने भी इस मा आती है, और 10% वो लोग हैं जो जाती तोर पर अैसान के तोर पर जगात देते हैं, आज निजाम नहीं हने की वज़ा है, पहली चीजह हमें इल्म नहीं, दुसरी चीजह सही ह हम खुश हो गए, नहीं, बिलकुल मदारिस में दिया जाएगा, लेकिन हर साल उस मदारिस के स्टेंडिट को तो बढ़ाएं, उसे एजुकेशन सेंटर बनाएं, वहाँ पर जो लोग हैं, अब आप सोचिए 24 हजार करोड को डिवाइड करियें इंडिया में, कितने मुसल्मान हैं जिने 10-10 लाक रुपए आप हर साल दे देंगे, 5-6 साल बाद तो आप मुसल्मान खतम होंगे, फिर आप एहले वतन को देने लगेंगे, गौर्मिन जो इसकी इमनी चलाती है, वो आप चला सकते हैं जकात से, और मैं समझता हूँ हमारा मुलक इतना अच्छा है, कि इस वो किसी गरीब की गरीबी मिटा रहा है, या वक्ती मदद कर रहा है, जकात तो पूरा एक निजाम है, बड़ा मुकमल निजाम है, और इसके लिए मैं आपके माद्धियम से, आपके टेलिवीजन के माद्धियम से कहता हूँ, कि आओ, हम जिस तरह एक नमाजी बनाने के लि विच डट साब, जिड़ी ये जकात है, और गैर मुस्लिम लोकान भी देती जा सकती है, आपको ये सुनके खुशी भी होगी और ताज्जुब भी, कि एक ऐसा हैड जो मैंने आठ पड़े थे उनमें से, वल मॉल्लकाती कुलूबहूं, ये इस हैड में वही लोग आते हैं, कहीं पर भी, अब देखिए, फरमाया फुकरा, ये नहीं कहा फुकरे मुसल्मान फुकरा, मिसाकीन, ये नहीं कहा कि मुसल्मान मिस्कीन, ये नहीं कहा, ये नहीं कहा कि फिर रिकाब, जिनकी गर्दने हैं, ये नहीं कहा गुलाम, मुसल्मान गुलाम, ये नहीं कहा कि मुसल और बताओं आपको कि हमें चाहिए कि जो तन्जीमें मुसल्मानों की खुबूल करती हैं, इकहटा करती हैं, जकात, उन्हें चाहिए कि वो सबसे बड़ा हिस्सा आज एहले वतन का रखें, हम गरीबी गरीबी कहते हैं, मुसल्मान को तो गरीब नहीं होना चाहिए, मैं आपक इसके साथ कहता हूँ, क्यों कि उसका काम है कोशिश करना, उसका काम है मेहनत करना, उसका काम है इस मेहनत पे बढ़ना, उसका काम है रुपया कमाना, जाइस तरीके से, क्यों कमाना, क्यों क्यों कि एक फरीजा, जकात, तब ही आप अदा कर सकते हैं, जब आपके पास माल हो तो हर मुसल्मान को ये सोच कर कि मैं जकात देने वाला बनूँ एक हटा मेनत करना चाहिए और फिर हमारे वतन में रहने वाले आप कह रहे हैं कि गैर मुसलिम हर इनसान को यहां तक कि जब इनसान पूरे हो जाएं और जानवरों को अगर उस पैसे की जरूरत है हमें कोई स्कीम चलानी है तो उनको भी दी जा सकती है वो भी अच्छा जबाब सी ड़साब थोड़ा बहुत तफसील देना तो से समझा है लेकिन एक गाले थे होर वड़ी खड़ी होंदी है कि इनना कुछ होंदे बावजूद भी बड़ा एक सिस्टम दे वेचे कुरान मज़ीदे वेच समझाया गया है लेकिन जकात बारे इननी जादा अवेरनेस ना होंदा कारण की मानते हो इसलिए सबसे बड़ी बात मैंने बताई कि अपनी किताब से हम दूर है मैं बड़े माज़रत के से इताद ये बात कहता हूँ कि जिस तरह हमारे एहले वतन में एक बहुत बड़ी कमी आई कि वो अपनी बुनियादी किताबों से दूर हुए हम बनी इसराईल को देखें तो उनके भी यही हुआ कि बुनियादी किताब से हट गए आज हमारे यहां हर किताब के दर्स हैं लेकिन पुरान हकीम के दर्स नहीं है वो किताब जो किताब हमें जिन्दगी बताने आई थी कहा कहा क्या क्या असूल है हम उससे हट गए हमने अबादत को सिर्फ एक नमास को अबादत जाना और उस नमास को भी सही तरह से अदा नहीं किया हमारे जहन में यह आ गया कि जिस शख्स ने नमास पढ़ ली और रोजे रख लिए वो शख्स सबसे आदमी नेक है और वो जन्नती है हम यह भूल गए कि उससे बढ़कर निजाम है यह जख्सकात का क्यूं क्यूंके गुलाम तो हैं इजहार करेंगे हम लेकिन यहां आने के बाद माल जो हम कमाते हैं उसमें कहीं न कहीं हमारी मेनत का जरिया बनता है हुकम इलाही से हुकम तो अल्लह ही का होता है अब उस माल को हम कुर्बान करें अल्लह के लिए यह बड़ी एहम चीज़ है इसकी तालीम नहीं होती इसके दर्स नहीं होते इसको बताया नहीं जाता वजह उसकी यह है कि जैसे आपने कहा था मैं फिर दोरा रहा हूं कि मदार्स इसका सबसे बड़ा हिस्सा ले जाते हैं लेकिन वहां आम आवाम को यह नहीं बताया जाता कि आप और मिनत कीजिए यह मदार्स का हिस्सा है इससे ज़्यादा पैसा कमाई है जिससे जकात बड़े तो वो बच्चे जो गरीब ही आ रहा है उनके वालदेन उन बच्चों को हम अमीर कर दें जिससे उनके बच्चे जब पढ़ने आएं मदार्स में तो पैसे दे कर आएं हमारी सोच नहीं है और कुरान ने इसके बारे में साफ कहा है कि अल्ला उनकी मदद नहीं करता जो अपनी नफस अपनी साइकी को सही नहीं करते हमें चाहिए कि हम अपनी साइकी सही करें हम ये सोच पैदा करें अपने अंदर कि हमें किस तरह से गरीबी को मिटाना है और जकात इसका सबसे बहतरीन तरीका है आज मुसल्मान इसकी अहमेत को जाने जिस तरहां बुनियाद है, नमाओ के बाद सबसे अहम जकात कहा गया है, जकात, आप सोचिए, किन को जकात देने वाले जन्नत की तर खड़े हों, और हम उसमें मायूस हों, हम Sichाईए कर जाथा माल कमाएं, हमाई तरफ धिहानी नहीं हिँ हम जकात के लिए माल कमाएं, हम ज्यादा से ज्यादा एक्षटी करें और उसे सही रहा पे चलाएं तो अगर हमारी कोई ऐसे और्गिनाइजेशन बन गहीं तो यकीना इसका सही इस्तेमाद हो करें बहुत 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 शुक्रिया डॉक्त साथ तो सही पूरी तफसील देना जड़ी जड़ी ज़कात दे एक जानवरां दे लेवी ओजरी चैरिटी है ओग कीती जा सकती है फिलहाल मैंनू ए प्रोग्राम में थी खतम करन दी देओ इजाज़त अगले आपते एक होर नमा टॉपिक लाएके थोड़े रूब रूब होँआंगे तथ अगली मैंनू यानि कासिफारू कीनू इजाज सब्सक्राइब तान्वार